Happy Makar Sankranti to all of you. तो आप सभी को समझ में आ ही गया होगा कि आज मैं मकर संक्रांति के रिलेटेड कोई वीडियो बनाने वाली हूँ। मकर संक्रांति में मुरमुरे के लड्डू बनाए जाते हैं, लेकिन आज मैं मुरमुरे के लड्डू नहीं बनाऊंगी, मैं कुछ और बनाऊंगी। तो चलिए वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है एक कटोरी भर की मूंगफली। यहाँ पे मैंने मेज़रमेंट के लिए कोई स्पेशली कोई बर्तन नहीं लिया है, यहाँ पे मैंने घर में यूज़ होने वाली कटोरी ली है, क्योंकि अगर किसी के पास मेज़रमेंट कप वगैरह ना हो तो वो भी इसे इजीली बना सकता है। तो यहाँ पे हमें मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लेना है। इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे ताकि मूंगफली जले नहीं और अच्छे से रोस्ट हो जाए। तो ये देखिए, बातों ही बातों में मैंने मूंगफली को रोस्ट कर लिया है और अब इसे निकाल देंगे दूसरे एक बर्तन में। मूंगफली को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे ताकि उसके ऊपर के छिलके इजीली निकल जाए। मूंगफली ठंडी हो रही है तब तक हम मुरमुरे को भी रोस्ट कर लेते हैं। हमारे गुजरात में मुरमुरे को ममरा बोलते हैं, आपके वहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी मुरमुरे ले लिए हैं, उन्हें भी हम रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे सारे मुरमुरों का यूज़ नहीं होगा, लेकिन मैं थोड़े से ज़्यादा ही रोस्ट कर रही हूँ ताकि पीछे से कम ना पड़े। मुरमुरों को हम एकदम लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। थोड़ी सी भी फ्लेम हाई होगी तो वो जल जाएंगे। अभी गुजरात में एटमॉस्फेयर ऐसा है कि थोड़े से बादल भी है, ठंडी भी है, तो बादलों की वजह से मुरमुरे थोड़ा सा मॉइस्चर पकड़ लेते हैं। तो उनमें से मॉइस्चर ख़त्म करने के लिए हमें उसे थोड़ा सा रोस्ट करना पड़ेगा। एक दो मिनट में अच्छे से ये रोस्ट हो जाएंगे। एक दो मिनट के बाद इस तरह तोड़ के हम चेक कर लेंगे, इजीली ये टूट रहे हैं तो समझ लेना है एकदम रेडी है हमारे मुरमुरे। तो चलिए अब उसे छान लेते हैं, क्योंकि मुरमुरे में बहुत कचरा होता है तो उसे छानना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे जिससे हम गेहूँ छानते हैं वही छलनी मैंने ले ली है और उससे मुरमुरों को अच्छे से छान लिया है। और एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे कि अंदर कोई कचरा वगैरह है कि नहीं। तो एकदम अच्छे से मुरमुरों को साफ़ कर लेना है। तो ये देखिए मुरमुरे छन गए हैं और ये देखिए नीचे कितना कचरा आ गया है। ये पैन के अंदर भी बहुत ही कचरा जमा हो गया है, तो सारा हम साफ़ कर लेंगे कपड़े की हेल्प से। तो चलिए बहुत साफ़ सफाई हो गई है और अब ले लेते हैं किचन डाल। उसके अंदर मैं ये मूंगफली को डाल दूंगी। मूंगफली अच्छे से ठंडी हो गई है और अब इसके छिलके इजीली निकल जाएंगे। तो इस तरह का एक कपड़ा ले लेना है और इसे इस तरह रब करना है, अच्छे से घिसना है, तो सारे मूंगफली के जो छिलके हैं वो निकल जाएंगे इजीली। इस तरह करने से अगर मूंगफली थोड़ी बहुत गर्म भी है तो हमारे हाथ नहीं जलेंगे और ये हमारा काम इजीली हो जाएगा। तो ये देखिए सारे मूंगफली के छिलके इजीली निकल गए हैं और अब इन छिलकों को मूंगफली से अलग करना है। तो मैंने ले ली है एक थाली और थाली के अंदर सारी मूंगफली और छिलके हम डाल देंगे। अब आप देखिए कि मैं छिलकों को किस तरह अलग करती हूँ। मुझे पहले ये नहीं आता था, मेरी मम्मी करती थी तो मैं देखती रहती थी। मैं सोचती थी कि मुझे ये कब आएगा। मैं ट्राई भी करती थी, लेकिन छिलकों से ज़्यादा मूंगफलियाँ नीचे गिर जाती थी। लेकिन आज मैं इसमें परफेक्ट हो गई हूँ। तो ये देखिए फटाफट से मैंने मूंगफली और छिलकों को अलग कर लिया है। अगर आपको इस तरह नहीं आता है तो आप छलनी जिससे हमने मुरमुरे छाने हैं उसमें भी आप मूंगफली को छान सकते हो, तो इजीली छिलके अलग हो जाएंगे। तो ये देखिए फटाफट से मैंने सारे छिलके निकाल लिए हैं और अब थोड़ी सी साफ़ सफाई फिर से कर ली है।
अब साफ़ सफाई करके आए हैं तो हाथों को भी साफ़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने हैंड वॉश से हाथों को अच्छे से साफ़ कर लिया है। मुझे पता नहीं है हैबिट हो गई है बार बार हाथ धोने की, इससे मेरे हाथ भी थोड़े से ड्राई रहते हैं। तो चलिए आ जाते हैं फिर से रेसिपी पे। तो जिसमें हमने मूंगफली और मुरमुरे भुने हैं वही पैन मैंने ले लिया है, उसे गर्म करने के लिए रख दिया है। तीन चम्मच ले लिया है घी और घी गर्म होते ही उसमें डाल दी है चीनी। चीनी यहाँ पे मैंने जिस कटोरी से मूंगफली और मुरमुरे मेज़र किए थे वही कटोरी ली है। उस कटोरी को मैंने आधा भर के लिया है, यानी आधी कटोरी हमने चीनी ली है। चीनी को पहले मेल्ट कर देंगे, क्योंकि चीनी और गुड़ दोनों साथ में मेल्ट करेंगे तो चीनी बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होती है, वो ऐसे ही रहेगी। तो पहले हमें चीनी को मेल्ट कर देना है। तो चीनी यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो गई है। चीनी को मैंने हाई फ्लेम पे मेल्ट किया है, लो फ्लेम पे बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होगी। फ्लेम को हाई रखना पड़ेगा। और चीनी जैसे ही मेल्ट हो जाए फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसके अंदर ऐड कर देंगे गुड़। तो गुड़ यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी भर के। गुड़ और चीनी दोनों मिक्स करके हम चिक्की बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनती है, मार्केट जैसी एकदम टेस्ट आती है। मार्केट से हम मूंगफली, तिल किसी की भी चिक्की लेके आते हैं तो वो गुड़ की बोलते हैं, लेकिन अंदर थोड़ी बहुत तो चीनी होती ही है। चीनी की वजह से इसका टेक्सचर, कलर, क्रिस्पीनेस बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पे हमने इसीलिए थोड़ी सी चीनी भी ऐड की है। और अब इसको चेक करना है। तो यहाँ पे गुड़ मेल्ट हो गया है और एक दो मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया है। तो ये देखिए अभी थोड़ा च्यूई लग रहा है, एकदम क्रिस्पी नहीं हुआ है। तो हम इसे अभी और पकाएंगे। एकदम लो फ्लेम पे हमें उसे पकाना है, बिल्कुल भी फ्लेम हाई नहीं करेंगे, नहीं तो फटाफट से ये जलने लगेगा। तो ये देखिए एक मिनट मैंने फिर से इसको पकाया है और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फटाक से ये टूट जाए, इजीली टूट जाए, और जैसे आपको लगे कि ये क्रिस्पी हो गया है, टूट रहा है इजीली, तो समझ लीजिए हमारी ये चाशनी मतलब कि ये गुड़ का जो पाया है वो एकदम रेडी है। तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके अंदर डाल देंगे पहले मूंगफली। मूंगफली को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मूंगफली मिक्स करने के बाद ही हम उसके अंदर मुरमुरे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे मुरमुरे ऐड नहीं किए, मैं थोड़े बहुत ही मुरमुरे ऐड करूँगी और उसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मुझे लगेगा कि इसके अंदर अभी थोड़ी सी चाशनी, मतलब कि ये जो गुड़ है उसकी चाशनी ज़्यादा है, मुरमुरे थोड़े से कम है, तो थोड़े से मुरमुरे और ऐड करेंगे और उसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें उतने ही मुरमुरे ऐड करने हैं कि ज़्यादा ड्राई भी ना हो जाए और ज़्यादा लिक्विड भी ना हो। तो चलिए मुरमुरे मैंने मिक्स कर लिए हैं। इसका परफेक्ट मेज़रमेंट मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कि मैंने कितने मुरमुरे ऐड किए हैं। तो चलिए फटाफट से मिक्सचर को निकाल लेते हैं एक बटर पेपर पे, जिसको मैंने पहले से ही घी से ग्रीस करके रखा है। अगर आपके पास इस तरह का बटर पेपर नहीं है तो आप प्लेटफॉर्म पे ही घी लगा के उसके ऊपर भी ये मिक्सचर डाल के उसे फैला सकते हो। लेकिन प्लेटफॉर्म गंदा होगा, साफ़ सफाई का काम बढ़ जाएगा, इसीलिए मैंने बटर पेपर लिया है। तो चलिए अब मिक्सचर को इस स्पैचुला से फैला लेते हैं। स्पैचुला से फटाफट से ये मिक्सचर फैल जाएगा। मिक्सचर अभी बहुत गर्म है तो इसे फटाफट से फैला लेंगे ताकि ये जो हमारी चिक्की है मुरमुरे की वो बहुत ही पतली बने, बहुत ही बढ़िया बने। सब मुरमुरे से लड्डू बनाते हैं, लेकिन मैंने लड्डू इसीलिए नहीं बनाए हैं क्योंकि उसे खाने में बहुत प्रॉब्लम होती है।
मैं जब छोटी थी तभी मेरी मम्मी भी मुरमुरे के लड्डू बनाती थी और मुरमुरे के लड्डू जो हैं वो बाकी जो नॉर्मल लड्डू है उससे साइज़ में बड़े होते हैं और ये जो मुरमुरे के लड्डू होते हैं वो क्रिस्पी भी होते हैं। तो बड़े बड़े लड्डू, ऐसे क्रिस्पी लड्डू खाना बहुत ही मुश्किल का काम हो जाता है। तो मम्मी के हाथों से बने मुरमुरे के लड्डू तो बहुत ही पसंद आते थे मुझे, लेकिन खाने के बाद मुझे स्पेशली मुंह धोना पड़ता था क्योंकि पूरे मुंह पे मुरमुरा मुरमुरा लग जाता था। तो इसीलिए मैंने मुरमुरे के लड्डू नहीं बनाए हैं, मैंने चिक्की बनाई है ताकि उसे खाने में आसानी रहे। और जब भी मुरमुरे बनाते हैं ना, तभी वो गरम-गरम जो उसका होता है मिक्सचर, वो हाथ में लेके लड्डू बनाने होते हैं। तो मम्मी के हाथ भी जलते थे, तो हमने बहुत देखा है कि मम्मी के हाथ पूरे लाल लाल हो जाते थे। तो इसीलिए मैंने बनाने में भी आसानी रहे और खाने में भी आसानी रहे, इसीलिए मैंने मुरमुरे के लड्डू नहीं बनाए हैं, मैंने मुरमुरे की चिक्की बनाई है। और इसके अंदर मैंने मूंगफली ऐड की है, तो मूंगफली की वजह से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ गया है। तो आप भी इस तरह एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो आपने देख लिया कि मैंने इसे किस तरह बेला है, किस तरह इसे कट किया है। तो मुरमुरे की बात करें कि मैंने यहाँ पे कितने मुरमुरे यूज़ किए थे, तो मैं यहाँ पे मैंने तकरीबन वन एंड हाफ कटोरी मुरमुरे यूज़ किए थे। वन एंड हाफ कटोरी बच गए हैं, मतलब कि एक और आधी कटोरी से थोड़े से कम उतने मुरमुरे बच गए हैं। तो आप भी इसी तरह मेज़र करके लेना, आपकी भी चिक्की है जो मुरमुरे की चिक्की है एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलिए अब इसे कट कर लेते हैं। तो मुझे बिल्कुल भी शांति नहीं है, मैंने इसे ठंडा भी नहीं होने दिया और मैं इसे कट करने लगी हूँ। फिर भी देखिए पीसीस अच्छे से निकलने लगे हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी क्रिस्पी हमारी चिक्की बनी है, एकदम परफेक्ट चिक्की बनी है। इसके अंदर हमने चीनी का यूज़ किया है तो इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है और एकदम क्रिस्पी भी बनी है। तो आप भी जब भी बनाएं मुरमुरे की चिक्की, तिल की चिक्की, गुड़ की चिक्की, किसी भी चिक्की में आप थोड़ी सी चीनी ज़रूर डालें और मैंने जैसे बताया है वैसे ही आप बनाएं तो आपकी चिक्की भी एकदम परफेक्ट बनेगी, मार्केट जैसी बनेगी। तो अब इसे भर देते हैं एक एयरटाइट डिब्बे में। तो आप सभी को फिर से मेरी तरफ से मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जल्दी मिलेंगे, बाय, जय श्री कृष्ण।